Assalamualaikum students, welcome to my mathematics channel mk study. In numerical analysis today our topic is what is Dolittle method. Numerical analysis में जो आज का हमारा टॉपिक है वो है dolittle method. इससे पहले हमने Numerical Analysis में क्रूट्स method पढ़ा था, तो आइए देखते हैं dolittle method क्या होता है। सबसे पहले उसका वर्किंग रूल देखेंगे, उसके बाद एक उस पर न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। dolittle method हम यूज़ करते हैं किसी भी सिस्टम ऑफ linear equation को सॉल्व करने के लिए और उसका सॉल्यूशन फाइंड करने के लिए हम इस method को यूज़ करते हैं। dolittle method को हम factorization भी method भी कहते हैं, क्योंकि जो इसका बॉडी matrix होता है उसे हम डिकम्पोज करते हैं मीन्स LU में, means lower and upper triangular matrix की प्रोडक्ट में इसे हम डिकम्पोज करते हैं, तो इसीलिए इसे factorization method भी किया कहा जाता है। तो आइए देखते हैं वर्किंग रूल में। Consider the system of linear equation. सबसे पहले हमें कोई सिस्टम ऑफ linear equation इस फॉर्म में कोई गिवन होगी और उसे हम आर्ग्यूमेंटेड में एक्सप्रेस करेंगे, means A x is equal to B के फॉर्म में। वहाँ जो ए जो होगा वो हमारा कोएफिशिएंट matrix होगा, एक्स जो होगा वो हमारा सॉल्यूशन वेक्टर होगा और डी और बी जो होगा वो हमारा कांस्टेंट matrix होगा। फिर सेकंड ए को हम एक्सप्रेस करेंगे LU में, means product of lower triangular matrix and upper triangular matrix. और जो dolittle method में जो lower triangular matrix होता है उसका जो डायगोनल वाले एलिमेंट होते हैं ना वो सारे यूनिटी होते हैं, मीन्स वन होते हैं। अगर पुट टू इन वन we get, अगर इक्वेशन टू में इक्वेशन टू को वन में पुट सब्सटीट्यूट करें, पुट करें, मीन्स ए की जगह LU वैल्यू सब्सटीट्यूट करें इस इक्वेशन में, तो हमें मिलता है L U x is equal to B, means ये इक्वेशन हमारी थ्री बनी। और फिर हम लेट लेते हैं u x is equal to y, और फिर हम यू एक्स को लेट लेते हैं वाई, वाई लेते हैं, और वाई यहाँ वाई है एक कॉलम कॉलम वेक्टर है, means y one y two y three. और फिर जब हम इक्वेशन फोर को इक्वेशन थ्री में पुट करते हैं, मीन्स यू एक्स की जगह, तो हमें मिलता है L y is equal to B, और फिर हम इसे सॉल्व करेंगे वाई के रेस्पेक्ट में, और फिर जो y का वैल्यू हमें मिलता है और उसे फिर सब्सटीट्यूट करेंगे इसमें इक्वेशन फोर में, इस इक्वेशन में, और फिर इस, इसे हम सॉल्व करेंगे x के रेस्पेक्ट में। तो ये होता है working rule of Doolittle method. तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं इस पर एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट्स आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं dolittle method के जरिए। हमें हमें सिस्टम ऑफ linear equation given है इस फॉर्म में, इसे हम एक्सप्रेस करेंगे ए एक्स बी के फॉर्म में। उसके बाद जो सेकंड स्टेप है, मीन्स ए को हम हमें डिकम्पोज करना है product of lower triangular matrix और upper triangular matrix में।
अब हमें इन दोनों के प्रोडक्ट को सॉल्व करना है। अगर हम इन दोनों के प्रोडक्ट सॉल्व करते हैं तो हमें मीन्स फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई कराना है, सिंपल matrix की मल्टीप्लिकेशन है। तो हमें ये मिल जाएगा D A D B D और यहाँ मिल जाएगा ई और यहाँ मिल जाएगा ए ई प्लस जी और B E plus C J G और फिर सेम वे से यहाँ मिल जाएगा हमें एफ और ए एफ प्लस एच और सेम वे से B F plus C H plus I. अब हमें इक्वेट करना है ए matrix से कोएफिशिएंट्स, और हमें जो ये lower triangular matrix में और upper triangular matrix में जो वेरिएबल हमें यूज़ किए, हमें इस, इसका वैल्यूज़ हमें इस, इन दोनों के वैल्यूज़ हमें फाइंड करने हैं। तो हम ए से इक्वेट करेंगे और ए जो हमारा वेक्टर matrix है और इन दोनों के product means D A D B D. अब हमें इक्वेट कराएंगे means column wise, column wise हम इक्वेट करते हैं तो हमें डी का वैल्यू मिलता है वन, और अगर हम मीन्स डी तो डी का वैल्यू हमें मिला वन और A D is equal to one है, मीन्स सेकंड रो में सेकंड रो में, तो डी का वैल्यू वन और ए ए डी का वैल्यू वन और डी का वैल्यू ऑलरेडी हम फाइंड करते हैं वो है वन, तो ए का वैल्यू हम क्या मिला वन। सेम वे से B D is equal to one, तो D is equal to one है तो बी भी इज इक्वल टू क्या आ गया वन आ गया।
सेम वे से ई इज इक्वल टू क्या है one and A E plus G is equal to है टू। तो ए का वैल्यू वन है और इंटू ई का वैल्यू क्या है वन, तो सेम वन इंटू वन ही हो जाएगा plus G is equal to two. तो इस तरह से हम जी का हमें वैल्यू मिल जाएगा वन। सेम वे से F is equal to one, तो A F plus H is equal to है टू, मीन्स ए एफ इस जगह पे टू। तो ए का वैल्यू हम फाइंड कर चुके हैं वन है और एफ भी हमें पता है वन है, into one plus H is equal to two. तो सेम वे से हमें एच का वैल्यू हमें मिल गया वन। अब हम फाइंड करते हैं B E plus C G और वो बराबर है टू के, बी का वैल्यू है वन और ई का वैल्यू भी है वन, तो वन सेम प्लस और सी का वैल्यू हम फाइंड कर चुके हैं वो भी है, और जी का वन है तो हमें सी का मिल जाएगा C is equal to one. Same way से हम फाइंड करते हैं B F, B F plus C H plus I is equal to three, means third row और थर्ड रो में, थर्ड कॉलम में। तो बी का वैल्यू वन है और एफ का वैल्यू भी क्या है वन, तो सेम वन हो जाएगा प्लस सी का वैल्यू वन है और एच का वैल्यू भी है वन, तो वो भी हो जाएगा one plus I is equal to three. तो हम इस तरह से आई का वैल्यू मिल गया थ्री। अब हमें जो इन वेरिएबल्स के वैल्यू मिले हैं वो हम सब्सटीट्यूट करेंगे लोअर ट्रायंगुलर matrix में और, और upper triangular matrix में। तो आइए इन वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करते हैं। तो स्टूडेंट्स आइए एल और यू के वैल्यूज़ हमने फाइंड कर चुके हैं। अब थर्ड स्टेप है L Y is equal to B, means lower triangular matrix, और उससे मल्टीप्लाई करेंगे एक कॉलम वेक्टर जो वाई है, और बी जो हमारा कांस्टेंट matrix है वो है फाइव सिक्स एट। अब इनकी मल्टीप्लिकेशन करा दे तो हमें Y one Y one plus Y two Y one plus Y two plus Y three is equal to five six eight. अगर हम कॉलम वाइज इक्वेट कराते हैं तो हमें वाई वन का वैल्यू मिलता है फाइव। सेम वे से वाई वन का वैल्यू अगर हम इस इक्वेशन टू में पुट करते हैं तो हमें वाई टू का वैल्यू मिलता है वन, और हम वाई थ्री का हमें वैल्यू अगर हम पुट करें तो मिलता है टू। वाई थ्री का वैल्यू हमें मिला टू। तो हमारा जो फाइनल और लास्ट स्टेप है वो है means U X is equal to Y. तो हम ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं upper triangular matrix और उससे मल्टीप्लाई कराएंगे सॉल्यूशन वेक्टर, और y का वैल्यू भी हम फाइंड कर चुके हैं, मीन्स फाइव वन टू, फाइव वन टू। अब इनकी मल्टीप्लिकेशन करा दें तो हमें मिलता है x plus y plus z, y plus z और यहाँ पर z is equal to five one two. अब हम कॉलम वाइज इक्वल करते हैं तो हमें z का वैल्यू मिलता है z is equal to two. अगर z हमें टू मिला, बैक, बैक सब्सटीट्यूशन करते हैं तो हमें y का हमें वैल्यू मिलता है माइनस वन, और x हम अगर पुट करते हैं means x plus minus one plus two is equal to five, तो हमें x का हमें वैल्यू मिलता है फोर। तो ये है इस सिस्टम ऑफ linear इक्वेशन के सॉल्यूशन। तो ये होता है dolittle method, ये ये होता है dolittle method. स्टूडेंट्स, अगर आपको इसका वर्किंग रूल अच्छी तरह से समझ में आ गया तो ये फिर कुछ नहीं है, आप इजीली इस इक्वेशन, आप सिस्टम ऑफ linear इक्वेशन के सॉल्यूशन फाइंड कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं।